यहाँ पर जब कहा गया कि उनके पिता जो राजेश पायलट हैं वो पीएम बनना चाहते थे और कहीं ना कहीं उनका भी sachin pilot का सपना है कि वो एक बड़े पद पर जाएं, तो क्या ऐसे बड़े पद पर जाने पर क्या कांग्रेस में उनको सफलता कोई मिलेगी या फिर वो भी ऐसे बड़े पद के लिए ही टिके हुए हैं कि अभी मैं कांग्रेस का साथ दूं फिर जाके बड़ा पद मिल सके?
जी जी बिल्कुल। जी जी
तो क्या कांग्रेस में रहकर उनको ये बड़ा पद नसीब हो सकता है, क्योंकि उनके पिता को तो नहीं हुआ, लेकिन क्या यहाँ पर वो भी उसी लाइन पर जा रहे हैं कि मैं भी एक दिन यहाँ पर कांग्रेस से पीएम बन के निकलूंगा?
जी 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 देखिए, पीएम तो खैर एक अलग बात हो गई, लेकिन हाँ सीएम पद के लिए मैं कह सकता हूँ क्योंकि लगातार उनके बारे में चर्चाएं थी, खुद पीएम मोदी ने भी ये बात कही थी। लेकिन जाहिर बात है कि जहाँ पर आप खड़े हो दौलत, वहाँ पर तो आपको ज़रूर अपनी ज़मीन मजबूत करनी चाहिए। आपने कहा है पीएम पद के लिए, तो कोई संशय की बात नहीं है। देखिए, बनना चाहिए, होनहार आदमी है, जैसा लगातार उनके बारे में कहा जाता है, एक बेहतरीन पॉलिटिशियन है, अच्छी मुद्दों की राजनीति की बात करते हैं, तो ऐसे लोगों को पीएम पद और जो भी महत्वपूर्ण पद है उन पर काम कराना चाहिए। और बाकी कांग्रेस पार्टी को अब ज़रूरत है अपने जो होनहार लोग हैं, अपने जो कर्मठ लोग हैं, जो लगातार बेहतर राजनीति करते हैं, बेहतर भाषणबाजी करते हैं, लोगों को कम्युनिकेट करने का जिनको ढंग है, जिनके वो लोग भरोसा करते हैं, उनको आगे बढ़ाना चाहिए। और मैं ये क्या कहूँगा दौलत आखिर में कि कांग्रेस पार्टी ने कई सारे नेताओं को इसीलिए गंवा दिया कि उनको आगे बढ़ाने का जो उनको आ, कह सकते हैं कि काम मौका देना चाहिए था या काम करना चाहिए था, वो बहुत समय पहले करना चाहिए था, लेकिन वो नहीं कर पाए। इसीलिए चाहे हार्दिक पटेल हों, चाहे सिंधिया हों, चाहे जितेंद्र प्रसाद हों, या फिर आ, कुछ और भी नेता हों, जैसे अमलिन देवड़ा की हम बात कर सकते हैं, ऐसे कई सारे चेहरे थे जो कांग्रेस पार्टी ने खो दिए। और कांग्रेस पार्टी को ये होना चाहिए जो भी लोग उनके लिए काम करते हैं बेहतर दिशा और दशा के साथ में उनको आगे बढ़ाए, ताकि वही लोग कांग्रेस पार्टी के लिए स्तंभ साबित हों।
तो बिल्कुल लगातार यहाँ पर कहा जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी को यहाँ पर अगर अपने आप को उभार के लाना है और अगर 2024 के लोकसभा चुनावों में यहाँ कर आके अच्छे से प्रेजेंट करना है तो कहीं ना कहीं जो उनके नेता हैं, जो काबिलियत रखते हैं, उनको यहाँ पर सामने लाना होगा, जिसमें sachin pilot और अब अन्य नेता यहाँ पर आते हैं। लेकिन बात की जाए उस युवा टीम की तो उसमें मात्र अब sachin pilot बचे हैं और कहा जा रहा है कि sachin pilot यहाँ पर अपनी विचारधारा पर तो अड़िग हैं, लेकिन अगर कांग्रेस लगातार उनके साथ यह व्यवहार करती रही तो कहीं ना कहीं विचारधारा और पार्टी दोनों यहाँ पर बदल सकती हैं। बाकी और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9NEWS. धन्यवाद।